ना सब्सक्राइब करें ना घंटी बजाएं, आपका समय बड़ा अमूल्य है, इसे व्यर्थ ना गंवाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे देखें, वरना अपनी पढ़ाई में लग जाए। हमारे सब्सक्राइबर से ज़्यादा आपका समय कीमती है।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। General science daily practice question शुरू करते हैं। यहाँ पर 10 मिनट का प्रैक्टिस क्वेश्चंस होंगे, 20 क्वेश्चंस होते हैं, डेली हम करते हैं। आज हमारा सातवां नंबर का ये लेक्चर है। ये पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं मैंने पिछले वाले वीडियो में बता दिया है। आप इनका पीडीएफ डाउनलोड करके सेव करके रख सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा के आप इनको बाद में प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इन तरीकों से समझाने की कोशिश करता हूँ कि आपको समझ में आ जाए, क्वेश्चंस भी आपको याद हो जाए, ऐसी हमारी कोशिश रहती है और बहुत ही आसानी से हम पढ़ते हैं। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं पहला प्रश्न। दोस्तों ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने की संभावना रखते हैं और आगे भी पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है, किस प्रोटीन का उपयोग से परासरणी संतुलन के लिए होता है? दोस्तों एक शब्द यहाँ पर आ रहा है, परासरणी संतुलन। आपको पता है ये क्या होता है? परासरणी संतुलन हमारे शरीर का बना होना बहुत ही जरूरी होता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो बॉडी जो है डिस्कोलैप्स कर जाती है और वो ढंग से काम नहीं कर पाती। इसीलिए हमारे शरीर का जो परासरणी संतुलन है वो बना रहना जरूरी है। पहली बात ये हो गई। अब दूसरी बात यह है, परासरणी संतुलन बनाने में बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, बहुत सारी चीजें होती है, एक्चुअली कैटेगराइज किया होता है किस किस से ये इफेक्ट होता है। लेकिन यहाँ पर हमें किसी से भी इफेक्ट हो वो नहीं देखना है, सिर्फ प्रोटीन पर हमें ध्यान देना है। तो प्रोटीन कौन सा है जिससे हमारा परासरणी संतुलन बना रहता है? तो उसका नाम है एल्बुमिन। क्या नाम है? एल्बुमिन। अब इसको कैसे याद रखना है आपको दोस्तों, आपका जो कोहनी होती है उसे क्या कहते हैं? एल्बो। और जब भी आपके कोहनी और जोड़ों में दर्द होता है तो उसके कारण होता है कि ये एल्बुमिन जो प्रोटीन है उसका कमी हो जाती है, तो उस वजह से जोड़ों में दर्द स्टार्ट हो जाता है बॉडी में। तो आपको ये ध्यान रखना है, जोड़ जो होते हैं अपने शरीर में, तो कोहनी को एल्बो हम कहते हैं। एल्बुमिन से अगर इसका सेवन किया जाए, डॉक्टर एल्बुमिन के इंजेक्शन ही देता है, उसके बाद जोड़ों का दर्द जो है खत्म होने लग जाता है। एक समय के बाद ऐसा नहीं होता, क्योंकि हमारी बॉडी में एल्बुमिन बनना या उसकी मात्रा बढ़ना कम हो जाती है। I think आपके प्रश्न समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न है, बिना थक्का स्कंदन कारकों के प्लाज्मा को क्या कहते हैं? यानी कि जो थक्का जमता है वो तो मैंने कल आपको बता दिया, अपना खून बहता है तो उसमें थक्का जम जाता है, उसके कारण तो अपना खून बहना रुक जाता है। उसका कारण होता है सीरम की वजह से वो होता है सब कुछ। तो इसका सही आंसर भी यहाँ पर सीरम ही है। अगला प्रश्न अपना है, लाल रक्त कणिकाओं की औसत आयु कितनी होती है? दोस्तों 120 दिन ही लाल रक्त कणिकाओं की औसत आयु होती है। लाल रक्त कणिकाओं की औसत आयु 120 दिन होती है। चौथा प्रश्न अपना है, लाल रक्त कणिकाओं का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? दोस्तों जो आपको होता है उसे हम टाइफाइड भी कहते हैं।
पील्हा कहते हैं उस रोग को, पील्हा, ठीक है ना। पील्हा जो होता है उसमें क्या होता है कि बॉडी से जो अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, मूत्र या वो सभी का कलर जो है पीला हो जाता है और उससे क्या है शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है। तो इस रोग को हम कहते हैं पिल्हा। जब पिल्हा होता है तो आपके शरीर में से आपके रुधिर जो होता है उसमें से लाल रक्त कणिकाएं जो होती है वो बिल्कुल डिक्रीज हो जाती है, कम हो जाती है। इससे बॉडी जो है पेन करने लगती है, खड़ा नहीं रह पाता व्यक्ति, बहुत ज़्यादा बुखार की संभावना उसे दिन प्रतिदिन होने लगती है। अगला प्रश्न अपना है, किस हीमोग्लोबिन के अभाव के कारण रंगहीन होने तथा श्वेत रुधिर कणिकाएं भी कहते हैं? यानी कि हीमोग्लोबिन के अभाव के कारण, हीमोग्लोबिन अगर आपका कम होगा तो रंगहीन होना और श्वेत रुधिर कणिकाएं भी कहते हैं। तो वो हीमोग्लोबिन है ल्यूकोसाइट। तीन चीजें आपके रुधिर के अंदर होती है, उसमें से एक है ल्यूकोसाइट। अगला प्रश्न अपना है, ल्यूकोसाइट रक्त से रक्त में उपस्थिति किस अनुपात में प्रति घन मीटर में होती है? यानी कि प्रति घन, यानी कि इस बॉक्स के अंदर मानो अगर यहाँ पर आपका रुधिर भरा हुआ है तो इसमें ल्यूकोसाइट की कितनी उपस्थिति होगी? तो दोस्तों ये होती है 6000 से 8000 तक, 6 से 8 तक हजार में ये होती है। आपको याद रखना है, इससे कम होती है या ज़्यादा होती है, ज़्यादा तो होने का संभावना नहीं होता, कम होती है तो फिर आपको बॉडी में दिक्कत होती है। रक्त के अलावा कौन सा एक अन्य शरीर द्रव्य भी कुछ विशिष्ट तत्वों के परिवहन में सहायता करता है? दोस्तों लसिका एक ऐसा द्रव्य होता है जो विशिष्ट तत्वों के प्रवाह करता है अपने शरीर के अंदर। अगला प्रश्न अपना है, प्रद्रव्य रक्त के आयतन का लगभग कितना प्रतिशत होता है? दोस्तों 55% जो है अपने शरीर में प्रद्रव्य होता है, जितना द्रव्य होता है उसका 55% जो है प्रद्रव्य अपने शरीर में होता है। अगला प्रश्न अपना है, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में प्रति 100 मिलीलीटर रक्त में कितने ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है? दोस्तों मैंने आपसे क्या कहा था कि 100 मिलीग्राम अगर है अपने शरीर में तो उसमें हीमोग्लोबिन अपने पास कितना होना चाहिए? कम से कम 12 से 16 ग्राम होना चाहिए। अगला प्रश्न अपना है, जलीय आर्थ्रोपोडा तथा मेलस्का में श्वसन विशेष संवहनीय संरचना से होता है। दोस्तों यहाँ पर दो चीजें लिखी हुई है, जलीय आर्थ्रोपोडा और मेलस्का, ये दो स्पीसीज है जो वाटर के अंदर पाई जाती है। इसमें क्या होता है, विशेष संवहनीय संरचना होती किसके लिए होती है? श्वसन के लिए, श्वास लेने के लिए एक संरचना अलग से इसमें बनी होती है, वो अलग प्रकार की संरचना होती है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं क्लोम। अब दो बातें यहाँ पर निकल कर आती है, ध्यान देना, क्लोम और क्लोन, अंत का शब्द जो है एक का है म और एक का है न। जहां पर क्लोम होगा वो संबंधित होगा श्वसन से, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है, ध्यान दीजिए। और जहां पर न होगा अंत में क्लोन जहां पर होगा वो होता है अंग प्रत्यारोपण से संबंधित। तो श्वसन की जहां पर बात आती है वहां पे होगा क्लोम, तो क्लोम यहां पर आंसर है सी। और जहां पर बात आती है आपके अंग प्रत्यारोपण की, वहां बात आएगी क्लोन की। समझ में आ गई बात?
अगला प्रश्न अपना है, श्वसन किससे संबंधित है? ये भी स्वस्थ मनुष्य लगभग कितनी मिली वायु प्रति मिनट की दर से एक मिनट में कितनी मिली वायु, यानी एक मिनट में कितनी मिली वायु लेता है छोड़ता है, अंतःश्वासित और निश्वासित कर सकता है। अब दोस्तों यहाँ बहुत ही टिपिकल वर्ड का इस्तेमाल किया है, अंतःश्वासित और निश्वासित। सिंपल सा अर्थ इसका ये हो सकता है, अंतःश्वासित यानी आपने अंदर ली, ये आपका मुंह है, इस प्रकार से आपने अंदर ली, ये तो हो गई कौन सी, अंतःश्वासित, और ये आपका मुंह से आपने वायु जो है बाहर छोड़ी, ये होगी निश्वासित। समझ गए ना आप? जैसे आप कपाल भांति करते हैं बाबा रामदेव जी वाली, तो जैसे सांस अंदर लेते हैं तो वो तो होगी अंतःश्वासित, बाहर छोड़ते हैं वो होगी निश्वासित। समझ में आ गई बात, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अब कितनी ले सकता है मैक्सिमम और कितनी छोड़ सकता है, तो उसका है छह से आठ का आंकड़ा अपना किसका था, ल्यूकोसाइट का था ना भाई। रुधिर में ल्यूकोसाइट की मात्रा भी इतनी थी, तो जितनी मात्रा ल्यूकोसाइट की है उतनी मात्रा अपने श्वासन की हो जाएगी, जितनी वायु अपन ले सकते हैं। समझ में आ गई बात, भूलोगे नहीं। अगला प्रश्न अपना है, वायु आयतन की वह अतिरिक्त मात्रा जो एक व्यक्ति बलपूर्वक अंतःश्वसित कर सकता है। अब देखिए कितना गजब का प्रश्न पूछा है, आपने ये किया होगा लेकिन आपको पता नहीं है कि ये आपने कब किया था। अंतःश्वसित कर सकता है, यानी मैंने बता दिया इस शब्द का मतलब क्या होता है, अंदर कितना ले सकता है, अंदर मैक्सिमम कितनी वायु आप ले सकते हैं एक व्यक्ति के द्वारा, अंदर कितनी वायु भरी जा सकती है, तो वो भरी जाने वाली आयु की मात्रा है एक हज़ार से ग्यारह सौ मिलीलीटर। समझ गए आप, एक हज़ार से ग्यारह सौ, ठीक है, मैक्सिमम की बात हो रही है। वायु का वह आयतन जो बलपूर्वक निश्वासन के बाद भी फेफड़ों में शेष रह जाता है। अभी देखिए कितना दो शब्दों का शब्द है, परिवर्तन है। देखिए यहां से आपने बाहर छोड़ दी, निश्वासन हो रहा है, बाहर छोड़ेंगे, ये बाहर छोड़ दी। अब कितनी छोड़ दी, सब सारी छोड़ दी, लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट ही छोड़ दिया आपने, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी अंदर आपके जो फेफड़े हैं ना, ये यहाँ पर कुछ वायु रहती है। अब ये यहाँ पे जो वायु रहती है इसको ये कितनी होती है, कितनी रह जाती है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है शेष कितना रह जाता है। ध्यान रखना, मैक्सिमम छोड़ने के बाद शेष कितना रह जाता है, तो शेष रह जाता है, ये क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है अवशिष्ट आयतन। समझ गए ना, जो यहाँ पे बची है वो अवशिष्ट आयतन कहलाता है, जो यहाँ पर शेष रह जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न अपना है, बलपूर्वक निश्वासन के बाद वायु की अधिकतम मात्रा जो एक व्यक्ति निश्वासित कर सकता है। दोस्तों जो आप सबसे ज्यादा श्वास छोड़ सकते हो, कितना छोड़ सकते हो, बहुत मतलब पूरा दम लगा के आप सांस बाहर निकालते हो मैक्सिमम, सुबह सुबह अगर आप बाहर निकालते हो अपने मुंह से सांस, तो कितना निकाल सकते हो, फूंक मारते हो, कभी गुब्बारा फुलाते हो तो कितना निकाल सकते हो, बहुत सारा निकाल सकते हो। इस क्रिया को क्या कहते हैं, इस क्रिया को हम कहते हैं जैव क्षमता। क्या कहते हैं, जैव क्षमता, ठीक है ना। श्वसन नहीं कहते, श्वसन हम उसे कहते हैं जिसको अपन लेते हैं और बाहर छोड़ते हैं, वो क्रिया श्वसन होती है। ये कब होती, इसमें कोई दबाव नहीं होता है श्वसन में, श्वसन अपने स्वेच्छा से करते हैं।
अगला प्रश्न अपना है, वायु की वह अधिकतम मात्रा जो एक व्यक्ति बलपूर्वक अंतःश्वसन के बाद निःश्वसन कर सकता है क्या कहलाती है? यानी कि जो पहले अंतःश्वसन की बलपूर्वक और फिर निःश्वसन की, यानी जोर से सांस ली और जोर से छोड़ी, तो इसे हम कपालभाति इस प्रकार के व्यायाम करते हैं तब करते हैं, यही करते हैं, तो इसे हम कहते हैं जैव क्षमता, इसे कहा जाता है। पहले वाले क्वेश्चन का आंसर भी यही है, दूसरे वाले का भी यही है। अगला प्रश्न अपना है, बलपूर्वक निःश्वसन के पश्चात फेफड़ों में समायोजित वायु की कुल मात्रा क्या कहलाती है? अब यहाँ पर प्रश्न मात्रा का पूछा गया है, बलपूर्वक जो आपने निकाल दी वायु उसकी मात्रा जो फेफड़ों में बच गई उस मात्रा को, को मतलब मात्रा क्या कहलाती है। पहले तो अपने जैव क्षमता वाला पढ़ा था क्योंकि वो जो वहां पर रह जाती है उसे जैव क्षमता कहते हैं अपन, ठीक है। तो फेफड़ों की कुल क्षमता ही उनकी मात्रा कहलाती है। अगला प्रश्न अपना है, सत्तानवे परसेंट ओ टू का परिवहन रक्त परिसंचरण के किस रंग की कणिकाओं से होता है? दोस्तों लाल रक्त कणिकाओं के द्वारा होता है 97% जो है आपकी ऑक्सीजन का संचरण। अगला प्रश्न अपना है, हीमोग्लोबिन के साथ उत्क्रमणीय ढंग से बंद कर ऑक्सीजन का गठन कर सकता है। दोस्तों ऑक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है, हीमोग्लोबिन के साथ जब O2 जो है ऑक्सीजन रिएक्ट करता है तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है वो। अगला प्रश्न अपना है, कार्बन डाइऑक्साइड के किस रूप को रूप में ही हीमोग्लोबिन के जरिए वहन की जाती है? दोस्तों कार्बन मीनो हीमोग्लोबिन बन जाता है, हीमोग्लोबिन आता है और वो जो होता है कि इस प्रकार से सीओ होता है, CO2 होता है उसको तो वो नहीं लेता है, लेकिन सीओ होता है तो वो ले लेता है और हीमोग्लोबिन क्या बना लेता है, ये बना लेता है कार्बिनो हीमो कार्बिनो हीमोग्लोबिन। अब दोस्तों यहाँ से एक बहुत अच्छा प्रश्न बन रहा है, आपके दिमाग में अभी तक नहीं आया होगा शायद। ये प्रश्न जो होता है, ये सीओ जो होता है ये होता है कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। और जहां पर हम बात करते हैं CO2 की, होता है कार्बन डाइऑक्साइड जो कि अपना धुआं होता है। लेकिन क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड अपने शरीर के लिए इतना हानिकारक नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? हर जगह धुआं होता है, हर जगह आप जाते हैं, कभी धुएं से आप मरे क्या? नहीं मरे। लेकिन क्या होता है, एक कमरे के अंदर अगर आपने कोई सिगड़ी जला रखी है तो आप उसके अंदर सो जाओगे, रात भर रह जाओगे या डेढ़ दो घंटे रह जाओगे तो आप मर सकते हैं, मृत्यु हो जाती है इंसान की। क्यों हो जाती है? क्योंकि कमरे के अंदर जो है ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, कम होती है। तो यहाँ पर सीओ बनता है, CO2 नहीं बन पाता है। तो सीओ अगर बनता है तो ये सीओ जो है किससे क्रिया कर लेता है, हीमोग्लोबिन से क्रिया कर लेता है, रक्त से क्रिया कर लेता है और उसके बाद वो है कार्बिनो हीमोग्लोबिन बना लेता है, जिससे अपने शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है और उससे अपनी डेथ हो जाती है, ठीक है। और जब भी खुले में अगर कोई टायर वायर जलाए जाते हैं तो ऐसा नहीं होता, क्योंकि खुले में क्या होता है, कार्बन के साथ साथ ऑक्सीजन भी प्रचुर मात्रा में होती है, लेकिन बंद कमरे में ये नहीं होती। तो ये बंद कमरे में बनता है सीओ और खुले में बनता है CO2। तो खुले में कोई दिक्कत नहीं है, बंद में डेथ हो सकती है। अगला प्रश्न अपना है, अल्फोंसो कोर्टी का देहांत किस वर्ष में हुआ था? दोस्तों ये रटने वाला प्रश्न है, ये है एक आठ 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 में हुआ था। आज के अपने बीस प्रश्न समाप्त हुए। ये वीडियो लेक्चर आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर लिखिए। अगर कोई प्रश्न में डाउट है, किसी प्रश्न में आपको लग रहा है कि सर इसका आंसर कुछ अलग हो सकता है, आपने कुछ अलग बताया है, हो सकता है बाय द वे एक प्रश्न के दो आंसर भी हो सकते हैं, एक कई बार ये भी हो सकता है कि जो हम बता रहे हैं कहीं ना कहीं उसमें कोई टेक्निकल एरर हो, तो आप उसको लिखिए, बाकायदा उस पर एनालिसिस किया जाएगा और उस क्वेश्चन का डाउट निकालना हमारा सबसे बड़ा कर्तव्य है। हमारा मतलब ये नहीं है कि ठीक है हमने बता दिया, हम बता दिया जो बिल्कुल सही, बाकी आपका कोई नॉलेज नहीं हो सकता है। आपके पास अलग डेटा हो, आपके पास अलग बुक हो, आपके पास अलग थ्योरी हो। बिकॉज जब हम science को पढ़ते हैं तो science में सबसे पहले अगर आप बात करें ना, तो सबसे पहले एक वैज्ञानिक आया था नील्स बोहर, हालांकि उसने सब चोरी करके माल लिखा था। उसने कहा था कि ये जो प्रोटॉन है ना, ये आपका द्रव जो रखते हैं पदार्थ में, ये कभी टूट नहीं सकता। फिर उसके बाद बहुत से आए, नाभिक कभी टूट नहीं सकता। फिर उसके बाद अलग अलग चीज़ें आई, तो नाभिक के भी टुकड़े हुए, प्रोटॉन के भी टुकड़े हो सकते हैं, इलेक्ट्रॉन के भी टुकड़े हो सकते हैं। आपको पता है सब केमिस्ट्री में सारी शुरुआत में हम पढ़ते हैं। तो ये चीज़ें क्या है कि ये चलायमान है, ये परिवर्तित होती रहती है। science जो है एवरीडे चेंज होता है। आपने अभी तक पढ़ा होगा कि हमारे शरीर में एक ग्रंथि होती है, उसका नाम है पीयूष ग्रंथि, उसे हम कहते हैं मास्टर ग्रंथि। बल्कि नई रिसर्च जो आई वो कहती है कि there is no any master ग्रंथि इन our brain, क्योंकि है ही नहीं। कहाँ है भाई, दिखाओ ना, नहीं है। उसका नाम अब क्या हो गया, हाइपोथैलेमस हो गया है। तो science जो है परिवर्तित होती रहती है, इसमें कोई आदमी आके ये नहीं कह सकता कि मैंने पढ़ा दी ये सही है। science परिवर्तित होती है, इस प्रकार से आपको याद रखना है। लेकिन क्या है कि जो आपके किताब में दे रखा है, जो आपके रेफरेंस से ले रखा है, उसका आंसर वही माना जाएगा, बोर्ड भी वही मानेगा, इसलिए यहाँ पर आंसर हम देते हैं। फिलहाल के लिए धन्यवाद, बने रहिए DSGuruji के साथ। जय हिंद, जय भारत।